नमस्कार दोस्तों, आप ज़ीरो PERIOD देख रहे हैं। आज एक अपडेट आई है, उस अपडेट को आपके साथ साझा करने के लिए ये वीडियो बना रहा हूँ। ये अपडेट ऐसी है कि कार्यालय कमिश्नर बस्तर संभाग जगदलपुर, जो कि कार्यालय बनता है विशेष कनिष्ठ कर्मचारी चयन बोर्ड बस्तर संभाग का, एक सर्कुलर है आठ दो दो हज़ार बाईस की डेट पर जारी किया गया है। इसमें जो पिछले दिनों परीक्षा हुई थी सहायक ग्रेड थ्री की, उसके संबंध में एक नोटिफिकेशन है, एक जानकारी है, जिसे आपके लिए जानना जरूरी है। जिन लोगों का चयन हुआ है और जो लोग कमेंट बॉक्स पे मुझसे ये प्रश्न पूछ रहे थे कि कितने लोगों का इसमें टाइपिंग के लिए सिलेक्शन हुआ है, यानी कि कौशल परीक्षण के लिए क्या क्राइटेरिया है, या क्या सभी का हुआ है, या कौशल परीक्षण किनका होना है, इस तरह के जो डाउट्स आपके मन में आए थे और उसके बारे में आप लोगों ने जो प्रश्न पूछा था, उस प्रश्न का समाधान इस पत्र में है। जैसा कि मैं आमतौर पर करता हूं कि बिना किसी तथ्य के मैं कोई भी जानकारी आपके साथ साझा करने का प्रयास नहीं करता, जब तक मेरे पास कोई प्रॉपर सर्कुलर ना हो, कोई एविडेंस ना हो, कोई डिपार्टमेंटल चीज़ें ना हो, तब तक मैं इस पर कोई बात नहीं करता। तो उसी के कंटिन्यूएशन में मैं अब आपके साथ जो बात कर पा रहा हूं वो इसलिए कर पा रहा हूं ताकि मैं आपको समझा पाऊं कि जो आपके प्रश्न थे उसका उत्तर कहां पर और किस तरह से आप छांट सकते हैं। देखिए, यह सर्कुलर है। यह कहता है, समस्त अभ्यर्थियों को सूचित किया जाता है कि कार्यालय कलेक्टर जिला बस्तर, कांकेर, दंतेवाड़ा, सुकमा, नारायणपुर, बीजापुर, कोंडागांव, इनके द्वारा जारी किए गए विज्ञापन 25/10/2021 के अनुक्रम में विशेष कनिष्ठ कर्मचारी चयन बोर्ड बस्तर द्वारा तृतीय श्रेणी यानी कि सहायक ग्रेड थ्री पद की भर्ती हेतु लिखित परीक्षा 16/1/2022 को लिया गया था। 16 तारीख को आपकी परीक्षा हुई थी। सहायक ग्रेड तीन के लिए जो भर्ती परीक्षा हुई थी उसका परिणाम और भृत्य हेतु प्राप्त आवेदन के अनुसार वरीयता क्रम, दो अलग अलग बातें हैं, दोनों को समझ लीजिएगा। जो सहायक ग्रेड तीन के लिए परीक्षा हुई थी उसके आधार पर परिणाम प्राप्त हुए हैं, उसके आधार पर एक लिस्ट बनी है, और जो भृत्य हैं उनके जो आवेदन है उनका वरीयता क्रम बनाया गया है, उसका प्रकाशन किया गया है। इस दोनों को आप बोर्ड की वेबसाइट में जाकर के देख सकते हैं। अब आगे यह कहता है कि सहायक ग्रेड तीन के कौशल परीक्षा हेतु चयनित परीक्षार्थियों की सूचना पृथक से बोर्ड के वेबसाइट, बोर्ड की वेबसाइट का एड्रेस दिया है, एवं जिला कार्यालय के सूचना फलक आदि में प्रकाशित किया जाएगा। ये सूचना है आपके समस्त जान, समस्त परीक्षार्थियों के या समस्त प्रत्याशियों के जानकारी के लिए। तो मैं उम्मीद करता हूं कि ये आपके लिए काफ़ी होगा जान पाना कि जो लिस्ट बनी है उसमें कितने लोगों को कब बुलाया जाना है, उसकी अलग से सूचना बोर्ड आपको देगा।
इसी सूचना को आगे बढ़ाता हूँ और आगे बढ़ाते हुए मैं आपको इसी बोर्ड के सूचना के साथ जो एनेक्सर है उसको भी पढ़ दूँ ताकि आपको बातें समझ में आ जाएं। वापस उसी बात को रिपीट करता है बोर्ड और ये कहता है कि विशेष कनिष्ठ कर्मचारी चयन बोर्ड द्वारा दिनांक 16/1/2022 को आयोजित बस्तर संभाग के जिले अंतर्गत विभिन्न विभागों में रिक्त सहायक ग्रेड तीन की भर्ती परीक्षा परिणाम एवं भृत्य के पदों के प्राप्त आवेदन के आधार पर तैयार वरीयता सूची का एक तारीख को प्रकाशन किया जा रहा है। ये आपकी सूचना का एक तरह से कहिए कि रिमाइंडर है। आगे कहता है बिंदु क्रमांक दो में सहायक ग्रेड तीन भर्ती परीक्षा में सम्मिलित परीक्षार्थियों की परिणाम, उनके द्वारा लिखित परीक्षा में प्राप्त अंक और आपने जो अनुभव दर्ज किया है उसकी अवधि के अनुभव के अंकों को जोड़कर तैयार किया गया है। मतलब जो लिस्ट तैयार की गई मेरिट लिस्ट, उसमें आपके प्राप्तांक भी शामिल हैं और आपने जो एक्सपीरियंस का वेटेज जो दिया होगा, जो भी आपने फॉर्म में भरा होगा, वो दोनों को ऐड करके एक कंपाइल मेरिट लिस्ट बनाई गई है। आगे बिंदु तीन में यह कहता है कि सहायक ग्रेड तीन हेतु कौशल परीक्षा पृथक से आयोजित की जाएगी। मतलब जो स्किल टेस्ट होगा वो अलग से आयोजित किया जाएगा और इसकी सूचना बोर्ड के वेबसाइट पर भी दिया जाएगा। कौशल परीक्षा के उपरांत सहायक ग्रेड तीन की अंतिम वरीयता सूची तैयार की जाएगी। कौशल परीक्षा उत्तीर्ण किया जाना अनिवार्य है। मतलब अगर आपने इस लिस्ट में आपका नाम है तो भी आपको स्किल टेस्ट देना पड़ेगा और स्किल टेस्ट के लिए आपका नाम आएगा, उसमें आपको अपीयर होना पड़ेगा, उसको क्वालिफाई करना पड़ेगा। अब आते हैं भृत्य के मामले में। इस पर भी बहुत सारे कमेंट बॉक्स में क्वेश्चन आए थे। कुछ प्रश्नों का मैंने जवाब दिया अपने विवेक के आधार पर, मगर कुछ प्रश्नों पर मैं मौन था। उसका कारण यह था कि मेरे पास कोई भी ऐसा दस्तावेज नहीं है जिसके आधार पर मैं आपको कुछ बता पाता। अभी मेरे पास जो दस्तावेज उपलब्ध है बोर्ड की वेबसाइट के आधार पर, वो मैं आपको साझा कर रहा हूँ। भृत्य की वरीयता सूची निर्धारित न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता में प्राप्त अंक का 90 परसेंट और अनुभव के अंक का 10 परसेंट, इसको जोड़ करके तैयार किया गया। ये जानकारी वो दे रहा है। अनुभव के अंक जिन अभ्यर्थियों को प्राप्त हुए हैं उनको दस्तावेज सत्यापन के दौरान अपने अनुभव के संबंध में दस्तावेज प्रस्तुत करेंगे। मतलब इसके बाद का जो नेक्स्ट स्टेप होगा वो डीवी होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। तो जब आप डीवी में जाएंगे तब आपको ये सारे दस्तावेज दिखाने पड़ेंगे और उनको सत्यापित करना पड़ेगा। सत्यापन के दौरान यदि कोई जानकारी गलत पाई जाती है तो उसकी पूरी जिम्मेदारी अभ्यर्थी की होगी। नीचे परीक्षा नियंत्रक का हस्ताक्षर है, विशेष कनिष्ठ कर्मचारी चयन बोर्ड, बस्तर संभाग, जगदलपुर। तो दोस्तों ये कुछ मूल बातें थी जो आ, इस नोटिफिकेशन के माध्यम से आपको बताने का प्रयास किया था बोर्ड ने। अब कुछ शंका के बादल आपके छंट गए होंगे और आप ये समझ पाए होंगे कि आगे एक स्टेप अभी और बाकी है। आपका मेरिट लिस्ट बन जाने के बाद आपको स्किल टेस्ट देना होगा, कौशल परीक्षा में आपको उत्तीर्ण होना पड़ेगा। जब आप कौशल परीक्षा में उत्तीर्ण हो जाएँगे तब एक फाइनल मेरिट लिस्ट बनेगी, उसके हिसाब से आपका सिलेक्शन तय होगा। तो मेरे चैनल पर यानी कि ज़ीरो पीरियड पर मैं लगातार विशेष कनिष्ठ से कर्मचारी चयन बोर्ड की सूचनाओं और इसकी परीक्षा की तैयारियों के लिए वीडियोस बना रहा हूँ। लगातार आपको वीडियोस मिल रहे होंगे। मेरा प्रयास है कि आपकी परीक्षा की तैयारी, परीक्षा की तैयारी मैं अगर संबोधित कर रहा हूँ तो उन लोगों को संबोधित कर रहा हूँ जो अभी आने वाली और परीक्षाओं में बैठने वाले हैं, जैसे स्टाफ नर्स है, नेत्र सहायक है, रेडियोग्राफर है, कुछ परीक्षाएँ और होने वाली हैं। और आगे आने वाले दिनों में जो सूचना है उसके हिसाब से विशेष कनिष्ठ कर्मचारी चयन बोर्ड और भी परीक्षाएँ आयोजित करेगा, क्योंकि सरकार की योजना के तहत बस्तर के स्थानीय युवाओं को नौकरी देने के लिए यानी कि सरकारी नौकरी के लिए बस्तर के स्थानीय युवाओं से ही आवेदन लिए जाने हैं, वहाँ पर जो रिक्त पद हैं, और उन पदों के लिए परीक्षा लेने का दायित्व तो विशेष कनिष्ठ कर्मचारी चयन बोर्ड को सौंपा गया है। तो बोर्ड का काम लगातार जारी रहेगा और मेरे चैनल पर उसके नोटिफिकेशंस, उसकी सूचना और परीक्षा की तैयारी के लिए वीडियोस ये आप लगातार देखते रहेंगे। आप चैनल पर बने रहिए। अभी अभी तक जो आपने चैनल को प्यार दिया है और उस पर जो कमेंट्स दिए हैं उसके लिए मैं आपका हार्दिक धन्यवाद ज्ञापित करता हूँ। साथ ही साथ मैं ये भी चाहूँगा कि आप इसे अपने दोस्तों के बीच साझा करें ताकि उनको भी जानकारी सही समय पर मिलती रहे। मिलेंगे नए वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक मुझे दीजिए इजाज़त और इंतज़ार करिए अगले वीडियो का। अपना ख्याल रखिए, साथ में उनका ख्याल रखिए जो आपका ख्याल रखते हैं। धन्यवाद।